चत्तीजगड पुलिस ने गुरुवार को गुड्यारी में एक घर से 97 करोड रुपे बरामद किये जिसमें 500 और 1000 के पुराने नोट शामिल थे पुलिस को अपराधी को घर से बहार निकलने के लिए बड़ी मसकत करनी पड़ी उन्होंने घर का दर्वाजा तोड़कर अपराधी को घर से बहार निकाला अब पुलिस ये पता करने में लगी हुए है कि आखिर इतना रूपया आया कहा से पुलिस पालके रूप्हता करने अपछित उन्होंना मुझा जोगीמائ kit उन्होंनोननननननननननननननननननननन डिक आड़ी में लिए आख् pessoa और रस पत्स पुए श्याए उन्होंसरो Punjab पहाल। इक का माँता हम vibe इसको लेके जड़ कुछ लड़के लेजा साथ में टेकिम टेकिम अरे जल्दी इसके साथ और लोग लगाओ पुछ पर दुलनाम्ही इसके लेलें टेकिम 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 गीसेते कोना ज़क्यष और अभाट व लोगाओ कर अचे हो पुछ सब हमान इसके पर अप्स, येज़े जगा भी27 व्हां कीॢ कर लोगाओ है। कैसे पैसे बनावद हुआ कितना सर कुछ कहना है आपको इतना पैसा नोट बंदी थी सरकार की तो यह नोट आपने जमन ही किया बैंक में क्या कैसे आए मतलब कानून देश के विरूद में है की नहीं है अब चैन्बे करोर रप्या बरामद हुआ सर कुछ कहना है नहीं यह पैसा आपके हाथ बरामद हुआ तो कैसे कलेक्शन हुआ कहां से आए यह आपका पैसा है किसे उनका है इस तरह के विडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करिए साथ ही आप अपने नए आईडिया और अपने पसंद के न्यूज या विडियो हमारे साथ शेर कर सकते है